T twenty I format में ऑलमोस्ट rinku singh ने अपनी जगह पक्की कर ली है। नंबर छह पे बल्लेबाजी करने आते हैं और क्या खूब तरीके से मैच को फिनिश करके जाते हैं। पहले मुकाबले में 14 बॉल पे 22 रन बनाए थे, दूसरे मुकाबले में 9 पे 31 not out बनाए थे और कहीं ना कहीं rinku singh का बड़ा योगदान था कि इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया के ऊपर जीत दर्ज करी थी दोनों ही मैचों में। हालांकि तीसरे मैच में rinku singh के बल्लेबाजी में देखने को नहीं मिली, लेकिन जब भी rinku singh स्ट्राइक पे आते हैं, क्रीज पे आते हैं, तो उन्हें देखने का मजा अलग ही होता है। बहुत एंटरटेनिंग पारी होती है, सिर्फ चौके और छक्के ही उनके बल्ले से निकलते हुए हम सब देखते हैं। फिलहाल rinku singh ने टी ट्वेंटी I में तो अपनी जगह पक्की कर ली, लेकिन अब बहुत सारे लोगों का ऐसा भी मानना है कि rinku singh को ओडीआई फॉर्मेट में भी ट्राई करना चाहिए, rinku singh की जगह ओडीआई में भी पक्की करनी चाहिए। ashish nehra जो कि भारत के पूर्व क्रिकेटर हैं, उन्होंने एक बहुत बड़ा बयान दिया है rinku singh को लेकर। चलिए इस वीडियो में बताते हैं कि ashish nehra ने rinku singh को लेकर क्या कुछ कहा है अपने बयान में। rinku singh ऐसे खिलाड़ी हैं जो टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी कर सकते हैं। मैं इस खिलाड़ी को भारत की वनडे टीम में देखना चाहता हूं। rinku singh की फिनिशिंग क्षमता भी कमाल की है। यहाँ पे ashish nehra ने बड़ी डिमांड कर दी है कि rinku singh को ओडीआई फॉर्मेट में भी शामिल किया जाए। देखा जाए तो ओडीआई फॉर्मेट में लगभग लगभग जो प्लेयर्स हैं उनकी जगह पक्की है और रोल क्लैरिटी उन्हें दे दी गई है, लेकिन अगर rinku singh का एड ऑन होता है ओडीआई टीम में तो इससे अच्छी कुछ बात हो ही नहीं सकती है। जैसे कि ashish nehra ने बताया कि rinku singh टॉप ऑर्डर के भी खिलाड़ी हैं, वो बल्लेबाजी कर सकते हैं। rinku singh के अगर पूरे टी ट्वेंटी I career की बात करें तो rinku singh ने 8 टी ट्वेंटी मैचों में भारत का प्रतिनिधित्व किया है। rinku singh ने 8 टी ट्वेंटी मैचों में दो सौ सोलह दशमलव नौ पाँच की स्ट्राइक रेट और 128 की एवरेज से 128 रन बनाए हैं। rinku singh का जो स्ट्राइक रेट होता है ऑलमोस्ट 200 के ऊपर ही होता है और जो 9 पे 31 के not out पारी खेली थी उसमें तीन सौ सत्तावन का स्ट्राइक रेट था rinku singh का। इतनी शानदार बल्लेबाजी करते हैं और बहुत लोग तो rinku singh को ये भी कह चुके हैं कि वो आने वाले नेक्स्ट महेंद्र सिंह धोनी हो सकते हैं, क्योंकि एम एस धोनी भी इंडिया के लिए यही काम करते थे, फिनिश करके जाते थे मैच को, लास्ट बॉल पे छक्का मार के जिताते थे और अब वही सेम टू सेम काम rinku singh team india के लिए कर रहे हैं। कहीं ना कहीं टी ट्वेंटी I format में अपनी जगह थोड़ी बहुत बना ली है rinku singh ने, लेकिन अब ओडीआई फॉर्मेट में भी अगर उन्हें जगह मिल जाएगी तो इससे अच्छा कुछ हो ही नहीं सकता है। बाकी आईपीएल की बात करें तो कोलकाता नाइट राइडर्स की तरफ से rinku singh खेलते हुए नजर आते हैं। काफी टाइम से कोलकाता नाइट राइडर्स का हिस्सा थे लेकिन मौका नहीं मिल रहा था, लेकिन 2 साल से जब उन्हें मौका मिला है तो मौके पे चौका बखूबी लगाया rinku singh ने। आपको rinku singh की पारी कितनी ज्यादा पसंद आती है और आप कितने बड़े फैन हैं rinku singh के, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर बताएं और साथ ही साथ toofan sports को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।